Hello guys, welcome back to my YouTube channel. आज हम पढ़ रहे हैं menstrual cycle से रिलेटेड एबनॉर्मलिटीज़ के बारे में। तो एबनॉर्मलिटीज़ को पढ़ने से पहले हम पढ़ लेते हैं कुछ जनरल बातें जो menstrual cycle के बारे में सबको पता होनी चाहिए। तो सबसे पहले देखते हैं कि जो menstrual cycle है उसका जो एवरेज ड्यूरेशन रहेगा वो कितने दिन का रहता है। तो जो एवरेज ड्यूरेशन है वो 28 डेज़ का रहता है और आप इसको वीक्स में 4 वीक बोल सकते हो, ठीक है। और एक menstrual cycle के दौरान जो एवरेज ब्लड लॉस होता है वो आपका कितना होता है, 40 टू 80 एम एल होता है, ठीक है। अप्रोक्स अगर आपसे पूछा जाए तो 35 टू 40 एम एल होता है। और वन कंप्लीट पेरिनियल पैड अगर पूछा जाए, मतलब menstrual cycle के दौरान जो आप पैड यूज़ करते हो उसमें आप एक कंप्लीट पेरिनियल पैड किसको बोलोगे जिसके अंदर 8 एम एल ऑफ ब्लड आ जाए, ठीक है। और अर्लीस्ट ऑनसेट है जो आपका menstrual cycle का वो कब शुरू होता है, यानी आपकी फर्स्ट टाइम जो menstrual cycle है वो जल्दी से जल्दी कितना आ सकती है, तो वो 9 ईयर की एज में क्या होती है आपकी आ सकती है। और डिलेड ऑनसेट अगर आपसे पूछा जाए कि कितना लेट हो सकती है menstrual cycle, तो वो हो सकती है आपकी 16 ईयर, इससे ज़्यादा लेट नहीं होगी। जल्दी से जल्दी 9 साल की उम्र में आ सकती है और लेट से लेट आपकी 16 ईयर के अंदर। उसके बाद अगर 16 ईयर के बाद भी menstrual cycle अगर किसी फीमेल के अंदर नहीं देखने को मिलती है तो इसको आप कैसी कंडीशन बोलोगे, प्राइमरी एमनीहोरिया इसको आप बोलोगे, ऑलवेज पैथोलॉजिकल, ठीक है। और प्राइमरी एमनीहोरिया यानी एब्सेंस ऑफ मेंसेस, ये जो कंडीशन रहेगी ये आपकी ऑलवेज पैथोलॉजिकल रहेगी, यानी किसी डिजीज कंडीशन की वजह से ही फीमेल के अंदर आपको menstrual cycle देखने को नहीं मिल रही है, ठीक है। तो हमने यहाँ टाइम पीरियड देखा कि एवरेज ड्यूरेशन 28 डेज का होता है, एवरेज ब्लड लॉस आपका 40 से 80 एम एल तक होता है। एक कंप्लीट पेरिनियल पैड आप किसको बोलोगे जिसमें 8 एम एल ऑफ ब्लड आए। अर्लीस्ट आपकी menstrual cycle 9 year of age में देखने को मिलती है, डिलेड आपकी 16 ईयर में, और 16 ईयर के बाद भी menstrual cycle शुरू नहीं होती है तो उसको आप क्या बोलोगे, प्राइमरी एमनीहोरिया बोलोगे, ठीक है। उसके देखिए डेफिनेट आपके जो सेकेंडरी सेक्सुअल करेक्टर हैं वो कब डेवलप होते हैं, या फिर first sign of menstrual cycle का किसको बोलोगे, तो जो फर्स्ट साइन रहेगा आपका प्यूबर्टी का, ठीक है, menstrual cycle का नहीं प्यूबर्टी का हम ये पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो प्यूबर्टी का जो फर्स्ट साइन रहेगा वो रहेगा थैलार्के। थैलार्के का मतलब होता है आपका ब्रेस्ट की एनलार्जमेंट। सेकंड जो साइन रहेगा वो रहेगा प्यूबार्के। प्यूबार्के का मतलब क्या होता है आपका प्यूबिक, प्यूबिस जो एरिया होता है आपका वहां पे हेयर की ग्रोथ देखने को मिलेगी। थर्ड रहेगा एडिनार्के। एडिनार्के का मतलब होता है एक्सिला पे हेयर्स आपको, यानी आपकी जो आर्म पिट है वहां पे आपको हेयर देखने को मिलेंगे। और सेक्सुअल करेक्टर क्या रहेंगे आपके, हाइट में इंक्रीज देखने के मिलेगा। और लास्ट जो साइन रहेगा आपका प्यूबर्टी का वो रहेगा मेनार्के। मेनार्के का मतलब क्या होता है आपका ऑनसेट ऑफ menstrual cycle, ठीक है। फर्स्ट टाइम menstrual cycle के अपीयरेंस होना उसको आप क्या बोलते हो, मेनार्के बोलते हो। तो ये कुछ जनरल सी बातें हमने menstrual cycle के बारे में पढ़ ली। अब हम पढ़ेंगे कि एबनॉर्मलिटीज क्या-क्या देखने को मिलती हैं हमें।
तो देखिए सबसे फर्स्ट जो एबनॉर्मलिटी रहेगी menstrual cycle की वो रहेगी ओलिगोमेनोरिया, ठीक है। ओलिगो जो वर्ड है इसका मतलब क्या होता है आपका, कम होता है, ठीक है। ओलिगो मीन्स लेस और मेनोरिया आपका क्या है, menstrual cycle से रिलेटेड है। तो इसके अंदर जो menstrual cycle आपको देखने को मिलेगी वो रेगुलर देखने को मिलेगी और इनफ्रिक्वेंट देखने को मिलेगी। इसके अंदर जो साइकिल का ड्यूरेशन है वो क्या रहेगा आपका, मोर देन 28 डेज होगा, ठीक है। यानी जो देखिए अब यहाँ तो हमने पढ़ा कि ओलिगो का मतलब कम होता है, अब कम कैसे हुआ है ये देखिए, अगर 28 दिन के अंदर हर महीने आपको menstrual cycle देखने को मिल रही है तो अगर आपके 12 मंथ है ईयर में तो 12 टाइम ही आपको क्या देखने को मिलेगी, menstrual cycle देखने को मिलेगी। लेकिन अगर आपका जो टाइम पीरियड है वो 28 दिन से ज़्यादा हो गया, मान लो 40-40 दिन में किसी फीमेल को एक बार menstrual cycle आ रही है तो उसका जो साइकिल ड्यूरेशन है यानी जो साल में 12 से 13 होनी चाहिए वो कितनी हो जाएंगी, उसकी घट के कम हो जाएंगी, 8 9 ऐसा कुछ हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे जो साइकिल का ड्यूरेशन है वो क्या हो जाएगा, डेज अगर बढ़ जाएंगे तो जो आपकी total count of cycle in a year वो आपकी कम हो जाएगी, ठीक है। और यहाँ पे जो ब्लड लॉस होगा वो रेगुलर होगा, ठीक है, ये यहाँ पे आपको बताया गया है। उसके बाद है पोलीमिनोरिया। इनफ्रिक्वेंट का मतलब क्या है कि ज़रूरी नहीं है कि हर बार ही जो टाइम पीरियड है 28 डेज का वो आपका ज़्यादा हो, ठीक है। मतलब जो टाइम पीरियड है हो सकता है कभी 40 दिन में एक बार menstrual cycle देखने को मिल रही है, कभी 35 डेज में एक बार देखने को मिल रही है, ठीक है। तो ये है, लेकिन जो मेंसेस हैं वो आएंगे, menstrual cycle आएगी, चाहे आपकी जो ड्यूरेशन है वो इंक्रीज डिक्रीज हो सकती है according to female condition. Next जो एबनॉर्मलिटी है वो रहेगी पोलीमिनोरिया। पोलीमिनोरिया का मतलब क्या है, अब देखिए पोली का मतलब ज़्यादा होता है। यहाँ पे जो साइकिल का ड्यूरेशन है वो लेस देन 21 डेज हो जाएगा, यानी हर ऐसा हो सकता है फीमेल के अंदर 21 दिन से पहले, मतलब अभी अगर किसी को menstrual cycle आई है आज तो 20 दिन बाद फिर उसको menstrual cycle आ रही है। तो इस तरीके से बताया है कि जो ड्यूरेशन है, टाइम पीरियड है वो क्या हो जाएगा आपका, रिड्यूस हो जाएगा, और जो नंबर ऑफ साइकिल्स हैं वो आपकी क्या हो जाएंगी, इंक्रीज हो जाएंगी। यहाँ पे जो आपकी है रेगुलर और फ्रिक्वेंट ब्लीडिंग आपको देखने को मिलेगी। थर्ड जो एबनॉर्मलिटी है वो रहेगी हाइपोमेनोरिया। हाइपो का मतलब क्या होता है अब, कम, मिनोरिया मतलब आपका ब्लड लॉस है। तो यहाँ पे जो ब्लड लॉस है वो लेस देन नॉर्मल होगा आपका। तो ब्लड लॉस यहाँ पे पूरी की पूरी menstrual cycle में आपको लेस देन 30 एम एल, ठीक है, 30 एम एल से भी कम ब्लड का लॉस आपको देखने को मिलेगा पूरे menstrual cycle के दौरान। फोर्थ कंडीशन है हमारी मीनोरेजिया। मीनोरेजिया का मतलब अब क्या है, यहाँ पे जो ब्लड लॉस है वो आपका मोर देन 80 एम एल, ठीक है, मतलब नॉर्मल से ज़्यादा आपको ब्लड लॉस एक फीमेल के अंदर देखने को मिलेगा। यहाँ पे ब्लड लॉस से रिलेटेड बात है, यहाँ साइकिल के ड्यूरेशन से रिलेटेड बात है, ठीक है। फिफ्थ जो हमारी कंडीशन है वो रहेगी मीनोमेट्रोहेजिया। मीनोमेट्रोहेजिया क्या होती है, अब देखिए ये है कि यहाँ पे आपको इरेगुलर, अब इसको याद करने का तरीका आपका क्या रहेगा, मीनो मेट्रोहेजिया, मेट्रो रेजिया। तो यहाँ पे जो कंडीशन रहेगी वो क्या रहेगी आपकी, इरेगुलर कंडीशन रहेगी, इनफ्रिक्वेंट और मोर ब्लड लॉस, ठीक है। मिनोरिया के अंदर क्या था आपका, ब्लड लॉस ज़्यादा हो रहा था, तो मीनो वर्ड यहाँ पे आया है, तो जो ब्लड लॉस है वो क्या रहेगा आपका, ज़्यादा रहेगा। और जो menstrual cycle है वो इरेगुलर होंगी, इनफ्रिक्वेंट होंगी। यानी अगर आपको देखिए अभी menstrual cycle आई है, उसके हो सकता है अभी दो तीन दिन आए ब्लड लॉस, फिर आप ठीक हो जाओ, फिर हो सकता है तीन चार दिन बाद फिर आपको menstrual cycle देखने को मिले। तो जो साइकिल रहेगी वो आपकी इरेगुलर होगी, आपको कभी भी ब्लीडिंग हो सकती है। ये यहाँ पे इस कंडीशन का मतलब है, यानी इरेगुलर यहाँ पे आपको ब्लीडिंग देखने को मिलेगी और एक फीमेल से ज़्यादा होगा। नेक्स्ट है हमारा एमनीहोरिया। एमनीहोरिया अब देखिए क्या होता है, एमनीहोरिया होता है absence of menses. Absence of menses आपको सबको पता है, ए आ गया, इसीलिए यहाँ पे एब्सेंस ऑफ मेंसेस बोला है। एमनीहोरिया आपका दो तरीके से हो सकता है, first is primary amenorrhoea, second is secondary amenorrhoea. तो प्राइमरी हमने अभी पढ़ा था पीछे कि अगर आपके जो मेनार्के हैं menstrual cycle शुरू नहीं होती है सोलह साल तक भी, अर्लीस्ट हमने पढ़ा था नौ साल तक देखने को मिल सकती है और डिलेड आपकी सिक्सटीन ईयर तक हो सकती है। अगर सोलह साल के बाद भी आपको किसी फीमेल के अंदर menstrual cycle नहीं देखने को मिल रही है तो उस कंडीशन को आप क्या बोलोगे, प्राइमरी एमनीहोरिया बोलोगे। और सेकेंडरी एमनीहोरिया आपको आप किसको बोलोगे, थ्री रेगुलर साइकिल मिस और एब्सेंट, यानी किसी फीमेल को menstrual cycle तो शुरू हो गई है उसकी एक पर्टिकुलर एज पे, लेकिन उसके बाद ठीक है तीन महीने तक या तीन रेगुलर साइकिल अगर एक फीमेल की लाइफ में क्या हो जाती है, मिक्स हो मिस हो जाती हैं या एब्सेंट हो जाती हैं, तीन महीने तक अगर उसको कोई साइकिल नहीं आ रही है तो उस कंडीशन को आप क्या बोलोगे, सेकेंडरी एमनीहोरिया बोलोगे। ये कंडीशन आपकी दोनों तरीके से हो सकती है, फिजियोलॉजिकल भी और पैथोलॉजिकल भी। फिजियोलॉजिकल और पैथोलॉजिकल दोनों तरीके से ये कंडीशन देखने को मिल सकती है। फिजियोलॉजिकल यानी नॉर्मली भी आपको ये देखने को मिल सकती है या फिर किसी डिजीज कंडीशन की वजह से भी ये आपको देखने को मिल सकती है। फिजियोलॉजिकल आपको कब देखने को मिलेगी, लैक्टेशन के दौरान, जब एक बेबी का बर्थ हो जाता है और जब माँ बच्चे को दूध पिलाती है तो उस दौरान। और सेकंड कंडीशन है आपकी प्रेगनेंसी। आप सबको पता है प्रेगनेंसी के दौरान जो menstrual cycle है वो नहीं आती है, तो वो भी कंडीशन आपकी किस में रहेगी, सेकेंडरी एमनीहोरिया में, फिजियोलॉजिकल कंडीशन के अंदर ये आपकी देखने को मिलेगी। पैथोलॉजिकल कंडीशन आपको कब देखने को मिलेगी, यानी किसी डिजीज कंडीशन की वजह से अगर किसी फीमेल के अंदर menstrual cycle मिस हो रहे हैं या नहीं आ रहे हैं तो उसको आप क्या बोलोगे, पैथोलॉजिकल बोलोगे। तो यहाँ पे दो कंडीशन आपको बताई गई, एक तो पीसीओडी पॉलीसिस्टिक ओवेरियन डिजीज जिसको आप बोलते हो, और सेकंड है सीहान सिंड्रोम। इन दोनों ही कंडीशन के अंदर क्या रहेगा, सेकेंडरी एमनीहोरिया की कंडीशन आपको देखने को मिलेगी। तो जब आप इन बीमारियों का इलाज करवा लोगे तो दोबारा से menstrual cycle आपकी क्या हो जाएगी, स्टार्ट हो जाएगी।
अब एक और हमारी कंडीशन रहती है, सेवन्थ जो हमारी कंडीशन है वो रहेगी क्रिप्टोमेनोरिया, ठीक है। क्रिप्टोमेनोरिया, अब देखिए इसके अंदर क्या होगा, unrevealed menstrual bleeding due to imperforated hymen, ठीक है। इसके अंदर क्या रहेगा, मेंस्ट्रुअल जो ब्लीडिंग है वो अनरिवील्ड होगी, यानी जो वेजाइनल ओपनिंग है वहाँ से मेंस्ट्रुअल ब्लड बाहर नहीं आएगा, वो कहाँ रहेगा, अंदर की तरफ ही इकट्ठा होता जाएगा। वो किस वजह से होता जाएगा, इम्परफोरेटेड हाइमन की वजह से, क्योंकि जो हाइमन है आपकी वो कंप्लीटली वेजाइनल ओपनिंग को क्लोज किए हुए होगी, जिसकी वजह से ब्लड का बाहर आने का कोई रास्ता ही नहीं होगा। तो इस कंडीशन को आप क्या बोलोगे, क्रिप्टोमेनोरिया बोलोगे। सो, आज की क्लास के अंदर हम इतना ही पढ़ेंगे। आज का हमारा टॉपिक था abnormalities of menstrual cycle. So thank you guys, I hope आपको ये कंडीशंस समझ आई होंगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर नेक्स्ट टॉपिक के साथ।